मैं आपके सामने एक परवीन शाकिर की छोटी सी नजम पेश करूँगे उसकी तर्ज बनाने की कोशिश की है, बहुत प्यारी सी नजम है, मुला जब्रमाई कल हल्की हल्की बारिश थी कल सर्द हवा का रक्स भी था कल हल्की हल्की बारिश थी कल सर्द हवा का रक्स भी था कल फूल भी निखरे निखरे थे कल उन पे आपका अक्स भी था कल बादल काले गहरे थे कल चांद पे लाखों पहरे थे कल बादल काले गहरे थे कल चांद पे लाखों पहरे थे कुछ टुकडे आपकी आदों के बड़ी देर से दिल में ठेहरे थे कल यादे उलजी उलजी थी और कल तक ये ना सुझी थी कल यादे उलजी उलजी थी और कल तक ये ना सुझी थी कल याद बहुत तुम आए थे कल याद बहुत तुम आए थे शुक्रिया मैं मैथली शरंगुप द्वारा रचत एक कविता आपको सुनाने जा रही हूँ आप सबने भी कभी बच्पन ने सुनी ही होगी कविता का प्रसंग उस समय का है जब गौतम बुध राजकुमार से धार्थ थे उनका बेटा राहुल अपनी मा यशोधरा से कहानी सुनने की जिर्द करता है तो यशोधरा उसे उसके पिता की ही कहानी सुनाती है जब उन्होंने एक शिकारी से एक आहत पक्षी को बचाया था कविता का शीर्शक है मा कह एक कहानी मा कह एक कहानी बेटा समझ लिया क्या तूने मुझको अपनी नानी मा कहती मुझसे यह चेटी तू मेरी नानी की बेटी कह मा कह लेटी ही लेटी राजा था या रानी मा कह एक कहानी तू है हटी मानधन मेरे सुन उपवन में बड़े सवेरे ताथ भ्रमन करते थे तेरे जहां सुर्भी मन मानी हा मा यही कहानी वर्ण वर्ण के फूल खिले थे, जलमल कर हिमबिंदु जिले थे, हलके जूके हिले मिले थे, लहरा था था पानी, लहरा था था पानी, हाँ हाँ यही कहानी गाते थे खग कल-कल स्वर से, साजा एक हंस उपर से, गिरा बिध होकर खगशर से, कुई पक्ष की हानी, करुणा भरी कहानी, चौक उन्होंने उसे उठाया, नया जन्म सा उसने पाया, इतने में आखे टक आया, लक्ष सिद्धी का मानी, लक्ष सिद्धी का मानी, वो मलकठिन कहानी मांगा उसने आहत पक्षी, तेरे तात किंतु थे रक्षी, किंतु वह जो था खगभक्षी, हठ करने की थानी, हठ करने की थानी, अब बढ़ चली कहानी हुआ विवाद सदय निर्दय में, उभय आग रही थे स्वविशय में, गई बात तब न्याया लै में, सुनी सभी ने जानी, सुनी सभी ने जानी, व्या पक्षी कहानी राहुल, तुने नय कर इसका, न्याय पक्ष लेता है किसका, कह दे निर्भय, जै हो जिसका, सुनलू तेरी वानी मा, मेरी क्या बानी, मैं सुन रहा कहानी कोई निरप राध को मारे, तो क्यों न अन्ने कोई उसे उबारे रक्षक पर भक्षक को उबारे, न्याय दया का दानी न्याय दया का दानी, तूने गुनी कहानी शुक्रिया